हालो मैं डियर स्टुडेंट्स मैसल पीके पवन टूड़े आइंग गुएंग तो डिसकूस एन इंपॉर्टेंट टॉपिक ओफ 11 फिजिक्स विच नेम इज एसलेशन दूटू ग्रेविटी स्टुडेंट्स हमेशा बच्चों कोई प्रॉब्लम होता है कि एसलेशन दूटू ग्रेविटी होता क्या है और बच्चे कंफ्यूज होते हैं अगर उसको पढ़ाया भी जाता है तो वह समझ नहीं पाता है वाज इसको ब्रीफली एक्स्पिलेन करेंगे पूरा और बहतर तर गिरा जाता है ज्मध के अब अर्सक्यार गिरा गिरा रहे है यहां जोहीं बात हो रहborgे जो किक्सी को गिराते हैं इस किसमाल लोई उस बाड़ी को हम गिरा रहे हैं तो यह जो बाड़ी है न चैसे बाड़ी नीचे जा रहाmates है सबस्सक्क्राहा और गाड़ी का यह अचा लोग ऑजिश है आध और शव महां इसको डिफाइन करते हैं तो इसके लिए हम क्या आप बोलते हैं भाई नियर दो अर्थ सर्फेज अल्द बोडिश इर्स्पेक्टिव आप अल्द ग्याइन करते हैं लिए त आप अल्द दो हो अल्दिवस लिएस दो अल्द ऍलद दो अल्द आप अल्द दो इसलेशन इस कॉल्ड अगर को बोड़ी और सर्फेस के नियर में तो को बॉड़ी का मास्कुछ भी हो बाट बॉड़ी का साइज कुछ भी उसे को फरक नहीं पड़ेगा हैक नहीं अगर जिसे अमालो नखिए यहां पर अगर अगर हम पास्केजी का को बॉड़ी गिराएंगे इसके साइज कैसा वे रहे सीप कैसा वे थिक है उससे और टेका जैसे यह गिराएंगा थे लिए अब देखो जैसे माल लू ना यह अर्थ है ठीक है दो एक और लेते हैं कि ये अर्थ है तो यह एक अर्थ है भाई ठीक है इसके ऊपर बाड़ी को गिरा रहे है यह बाड़ी है ठीक है और इसको एच हाइट से रहे हैं कि यह दो नीचे गिरेगा तो यह अशनो और यह कॉंस्टेंट एसलेसं से गिरेगा तो जी से एसलेशन से ठीक ने और यह स्मॉल जी होना एक तरह का एसलेसेंट डू टू ग्रैप्टी होता है देखो सारे बच्चे को पता है भाई नायंत किलास में तुम पढ़ा भी होगा कि अगर हम बात करते हैं सुनो मान लेते हैं कि इस बॉड़ी का मास स्मॉल एम है ठीक है और यह अर्थ है भ और अगर मास का बात करेंगे अर्थ का मास यह मास ऑफ एर्थ का मास ठीक है यह हो जाता है इस इंटू ट्वेंटीफोर तुम पढ़ाओ का यह के जी में आता है एगनि तो सुन लो भाई तो यहां पर न हम लोग सुनो ग्रैविटेशन का एक फर्मुला पढ़ा है ठीक है ग्रैविटेशन तुम पढ़ा होगा नाइंत का ही चीज है ठीक है तो ग्रैविटेशन में एक फर्मुला यूज किया गया था एफ इस उक्वल टू जी एम बन इंटू एम टू बाई आर स्क्वार तो अगर इस इस फर्मुला के कोडिंग अगर यहां पर एक फर्मुला स् फोर्स निकालते है इప न भाई सुरूलो 2 ऑस ऑन बॉड़ी के टूंट्रह यहां पाको पता है कि अर्थ के पास एक ट्राइविटी ठीक है तो इस फोर्ट के बैलू कितना होगा ठीक है वह निकालते हैं तो फर्मला क्या हो जाएगा यह हो जाएगा आपका जी कैप्टल M into small m by कितना r plus h का स्क्वार पिकाओज अगर यहाँ पे देखा जाना तो अर्थ का रेडियस तो कैप्टल R है और इससे h हाइट पे हमारा बॉड़ी है देखलो बॉड़ी का मास स्मॉल M है स्मॉल M is the mass of body and capital M is the mass of earth किलियर तो अगर सुनो इस दोनों के बीच का सेप्रेशन निकालते भाई तो आर पलस सेच हो जाएगा किलियर अब देखलो और आपको पता है भाई यहां पर जब फोर्स होता है न वह में के एक्वल होता है फोर्स इस उक्वल टू एम में निव्टन सेट्रूब है न फोर्सल्ट उकल टूमास इनटव असलेशन अको पता है यहां पर हम जी कैसा निकालते है असलेशन दू टूट ग्रेबटी काल्कुलेट करना रहेगा थिक है तो हम कैसे करते है देखलो एक बॉड़ी को हम लोग साय से नीचे गिराते ठीक है य इस जी इस कॉल्ड एसलेशन डू टू ग्राविटी और अगर इस सुनो यहाँ पर फर्मुला होता है ग्रिवटेशन का ग्रिवटेशन में पढ़े थे यह फर्मुला फोर्स का होता है यहाँ पर आर का वैलू पूट करेंगे तो दोनों मास्क के बीच का से प्रेशन आर पलस मालो की 200 मीटर होगा, 300 मीटर होगा ठीक है इस तरह से हाइट होगा लेकिन एर्थ का जो रेडियस ना 6400 किलो मिटर रहे तो इस रेडियस के रेशन में जो आपका हाइट होगा ना दोखो यह जो हम बात कर रहे हैं बाद का दो और दनी और बहुत ज्यादा पार अब्जेक् है मालोई 10 फिट से गिरा रहा है या 15 फिट से गिराएंगे या 20 फिट गिराएंगे ठीक उसके लिए बात पूरा तो उस कंडिशन में असुन लो तो एच जो है भाई इस आर के रस्पेक्ट में बहुत छोटा है इस तो दोखलो यहां पर आर बैरिवरी गड़े देन एस तो परमच कितना हो जाएगा अगर एक क्वांटिटी अधर क्वांटिटी का रस्पेक्ट में अगर बहुत बढ़ा हो जाता हैं डूसरे कंटिटी के लोग नेएड कर दिता हैं कि Bennett कर देते हैं गधर चChat करनेगे 10 तो में हिसार को फोसल कूह भूंटार दिया बंदार होता है जब क्वांटिटी एक बड़ा है दूसरा बहुत छोटा है किलियर तो इस कंडिशन में देख भाई तो अगर एज निकालेंगा ना तो यह हो जाएगा कितना जी एम बाई धान देना सुनों यह स्कौर में तो जी एम बाई कितना हो जाएगा और पलस जी रोका स्कौर किलियर है अब 0 क refuse बताओ कियों कि चूवय स्फोटो नहीं है डॉ स्पाइटो में नेगलेट कर देते हैं तो हमारा ये का भैलू जो है अब यहां पर यहां पर यह निकालोगा न यह हो जाएगा जो को जी का वैलू कितना होता है इंटू मास कितना होता है अर्थ का मास अभी हमने बताया देखलो इंटू कितना है और बाई में देखलो बाई में कितना आर आर का वैलू कितना होता है 6400 किलो मिटर उस किलो मिटर को चेंज करेंगे हम लोग मिटर में तो सुनो 10 to the power 3 का स्क्वार हो जाएगा क्या होगा इतना भाई और जब इसी को तुम सॉल्व करोगा न तो ए इस इक्वा अगर तुम कोशन मना तो अगर कोई बाडी और सर्फेस के नियर में मालो 10 मिटर पे 20 मिटर पे 30 मिटर पे जब पाँंच मिटर पे ठीक है इस है इस इस कंडिसन वे जो जी का है व्याना ना 9.8 मिटर सब्सक्राइब का भई किलेर और गर्फेस इस इन क्रेडिपिटों इस इस इडी बटेरेंस सेसे इस डू न दूट लिए तो अगरशाण यह बात करेंगगा यह तो यह इसको नद या पिकर बने ना तो तो और boundary एक री दाउनवर्ड होताइं बॉर्टेकली डान्वर्ड सुन लो मतलव अगर गिराता है तो हमे degiकर कभी उपर तो जांगे नहीं नहीं तुरिये साथ अगर और गांध या तब तक लिए जाहिन जभारत